राजधानी बोपाल की कलिया सोथ नदी के अतिक्रमण को लेकर जब से NGT का आदेश आया है इस नदी के अतिक्रमण के दायरे में आने वाले बिल्डिंगों के लोग डर के साये में जी रहे हैं क्योंकि सरकार की तरफ से NGT में जो हलफ नामा दिया है उसमें 10 अक्टूबर तक राजस्वर रिकॉर्ड के मुताबिक अतिक्रमणों का चिन्नांकन और सीमांकन करने और दिसंबर तक सारे अतिक्रमण तोड़ने की बात की है यानि अतिक्रमण तो तूटेंगे ही कलिया सोत नदी के 33 मीटर के दाएरे में वैसे तो 500 से जादा अतिक्रमण है लेकिन चिन्ता उन लोगों को हो रही है जिन्नोंने बिल्डरों से लाखों रुपए में मकान खरीदा ये सभी सागर प्रीमियम टावर के रहने वाले लोग हैं सागर प्रीमियम टावर भी कलिया सोत नदी के 33 मीटर के दाएरे में आता है इसकी एक बिल्डिंग तो नदी के 33 मीटर के दायरे को बताने वाले पत्थर से बिल्कुल सटकर बनाई गई है यानि बाउंडरी वॉल भी टूटे गी और टावर का एक हिस्सा भी टूटे गा इसलिए यहां रहने वाले लोग कह रहे हैं कि जिन बिल्डरों ने लोगों को धोके में रखकर फ्लाइट और मकान बेज दिये उन्हें जेल की सलाखों के पीछे होना चाहिए इस सब के पीछे दी दोशी कहा जाए तो बिल्डर ही है और बिल्डर को न सिफ मुआवजा देना चाहिए बलकि बिल्डर को जेल भी होनी चाहिए ताकि भविश्य में कोई भी बिल्डर ऐसी हरकत ना कर सके और सिफ एक बिल्डर को नहीं जितने बिल्डर हैं करीब 11-12 बिल्डर हैं इस पूरे कलियासोत के किनारे कलियासोत नदी के 33 मीटर के दायरे में जुतने भी अतिक्रमन आ रहे हैं उनमें से ज्यादा तर रहवासी इलाके हैं बिल्डरों ने रिवर व्यू लोकेशन का लालस दिखा कर फ्लैट और मकान बेचे पर वो रिवर व्यू तो छोड़ी है इसके बाद हमारा कलव ङृंत फूरी लोगों को भरोसा हुआ कि जब सारी पर्मीशन है तो फिर ये अतिकरमन कैसे माना जाएगा लेकिन उन्हें नहीं पता था कि बिल्डर और सरकारी अधिकारियों के मिलकर मूटा पैसा कमाया NGT के इस आदेश को अब सरकार सुप्रीम कोर्ट में भी चुनोती नहीं दे सकती क्योंकि सरकार ने ही अतिक्रमन मानते हुए कोर्ट में शबत पत्र दे दिया है यानि बिल्डरों ने काटी चांदी और आम लोगों को दी केवल परेशानी